वन मिला हुआ है आपको यहाँ पे, एक नंबर सवाल है आपका देखो कि लिटिल मास्टर के नाम से कौन भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी जाना जाता है? Which Indian cricketer is known as little master? Sachin Tendulkar, Vinod Kambli, Sunil Gavaskar या फिर मोहिंदर अमरनाथ। निम्नलिखित में से किसे जो है लिटिल मास्टर के नाम से जाना जाता है? सभी को करना है और बिल्कुल सही बताना है। चलिए जल्दी से बताएंगे क्या होगा, निम्न में से किसे जो है लिटिल मास्टर के नाम से जानते हैं? तो वो है देखो सुनील गावस्कर जी। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी सुनील गावस्कर। जिन्होंने भी आंसर किया सी को उन्होंने बिल्कुल सही बताया है। चलो अगला सवाल यहाँ पे आपका देखो ये दिया हुआ है क्वेश्चन है आपका कि एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? Who was the first Indian women to win gold medal in Asian Games? Kamaljeet Sandhu, Karnam Malleswari, Saina Nehwal या फिर मैरी कॉम। निम्नलिखित में से वह कौन सी खिलाड़ी है, कौन सी भारतीय महिला है जिनके द्वारा एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक पहली बार जीता गया था? सभी को जो है इस क्लास का पीडीएफ Telegram Group पर दे दिया जाएगा। Telegram Group से जो जुड़ने का लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप सभी जो है Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हैं। एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो वो है देखो कमलजीत संधू। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन ए कमलजीत संधू। जिनका भी आंसर है ए को, उन सभी ने बिल्कुल सही यहाँ पे किया हुआ है। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया गया है, ये सवाल है देखो कि प्रतिवर्ष विश्व जनसंख्या दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? World population day is celebrated every year on which of the following days? 11 March, 11 जुलाई, 11 अगस्त या फिर 10 जनवरी। निम्नलिखित में से किस दिन जो है प्रतिवर्ष विश्व जनसंख्या दिवस को मनाया जाता है? जल्दी से करेंगे और सभी लोग बताएंगे। चलिए जल्दी से बताइएगा, प्रतिवर्ष जो विश्व जनसंख्या दिवस है यह किस दिन मनाते हैं? तो यह देखो मनाया जाता है 11 जुलाई को। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो ऑप्शन बी 11 जुलाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला सवाल यह आपको यहाँ पे दिया हुआ है देखो अगला सवाल है आपका यहाँ पे कि टेबल टेनिस किस देश का राष्ट्रीय खेल है? जल्दी से बताइएगा क्या होगा। टेबल टेनिस जो है निम्न में से किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो जो टेबल टेनिस है यह देखो राष्ट्रीय खेल है चाइना का, यह राष्ट्रीय खेल है चीन का। जिनका भी आंसर है सी को, उन सभी ने बिल्कुल सही किया हुआ है। चलो अगला सवाल यहाँ पे आपको दिया हुआ है देखो ये सवाल है आपका कि अष्टाध्यायी निम्न में से किसकी रचना है? Ashtadhyayi is the composition of which of the following? Patanjali, Panini, Kautilya या फिर भारद्वाज। निम्न इसकी रचना किसके द्वारा की गई है? तो जो अष्टाध्यायी है इसकी रचना की है देखो पनिनी ने। जिनका भी आंसर आया हुआ है ऑप्शन बी को, उन सभी ने यहाँ पे बिल्कुल सही बताया है। ध्यान में रखिएगा कि जो आपको पीडीएफ दी जाएगी यहाँ पे बी कर लीजिएगा, ठीक है, थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है, यहाँ पे बी होगा। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि यहाँ पे आपका देखो यह आपको दिया गया है कि सरस्वती सम्मान किस क्षेत्र के विशिष्ट कार्य के लिए दिया जाता है। तो जो सरस्वती सम्मान इसको किस क्षेत्र में देते हैं? सभी लोग को करना है और बिल्कुल सही बताना है, जल्दी से करेंगे और सभी लोग बताएंगे। जो सरस्वती सम्मान है यह देखो दिया जाता है साहित्य के क्षेत्र में। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी साहित्य। जिनका भी आंसर आया बी को, उन्होंने बिल्कुल सही यहाँ पे किया है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया हुआ है देखो अगला सवाल आपको मिला हुआ है, ये सवाल है आपका यहाँ पे कि स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन निम्न में से किसने बनाया था? Who among the following designed the national flag of independent India? Mahatma Gandhi, Bankim Chandra Chatterjee, Rabindranath Tagore या फिर पिंगली वेंकैया। निम्न में से किसके द्वारा जो है स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन तैयार किया गया था? सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे। तो चलिए जल्दी से बताइएगा, बिना किसी मिस्टेक के साथ जो है सभी को बिल्कुल सही करना है। तो स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का जो डिजाइन है यह देखो तैयार किया गया था पिंगली, पिंगले वेंकैया के द्वारा। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन डी पिंगली वेंकैया। जिनका भी आंसर डी को आया है आप सभी ने बिल्कुल सही किया हुआ है। चलो अगला सवाल यहाँ पे आपको दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखो यहाँ पे कि निम्न में से कौन सी नदी अंततः अरब सागर में गिरती है? Which of the following rivers eventually drains into the Arabian Sea? Kaveri, Narmada, Ganga या फिर यमुना। पूछा हुआ क्वेश्चन इंडियन आर्मी का प्रीवियस ईयर पेपर का क्वेश्चन है, 2021 का पेपर का है। सभी लोग को करना और बिल्कुल सही बताना है। निम्न में से कौन सी नदी है जो कि अंततः अरब सागर में जाकर गिरती है? चलिए सबको ही करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे। तो चलिए जल्दी से बताइएगा और बिल्कुल सही कीजिएगा। तो वह नदी जो कि अंततः अरब सागर में जाकर गिरती है वह नदी है देखो नर्मदा। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी नर्मदा। जिनका भी आंसर आया बी को, नर्मदा को, बिल्कुल सही जो है आप सबने यहाँ पे बताया हुआ है। चलो अगला सवाल यहाँ पे आपको दिया हुआ है। देखो ये सवाल जो है आपसे किया हुआ है, क्वेश्चन है कि निम्न में से किस महाद्वीप का क्षेत्रफल सबसे कम है? Which of the following continent has the least area? Africa, Asia, Europe या फिर ऑस्ट्रेलिया। निम्न में से वह कौन सा महाद्वीप है जिसका क्षेत्रफल सबसे कम है? सभी को करना और बिल्कुल सही बताना है। तो चलिए जल्दी से करेंगे और बताएंगे। निम्न में से वह कौन सा महाद्वीप है जिसका क्षेत्रफल सबसे कम है? या फिर इस क्वेश्चन को ऐसे भी देख सकते हो कि वह कौन सा महाद्वीप है जो कि सबसे छोटा महाद्वीप है। चलिए जल्दी से करेंगे। तो वह महाद्वीप जो कि सबसे छोटा महाद्वीप है या फिर जिसका क्षेत्रफल सबसे कम है वो है देखो ऑस्ट्रेलिया। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, और यदि आपसे सबसे बड़ा कभी पूछ दे तो सबसे बड़ा में याद रखेंगे एशिया होता है। ठीक है, चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया हुआ है। ये सवाल है देखो, अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा कहलाता है। What is the international date line called? Zero degree अक्षांश, जीरो डिग्री देशांतर, 66 इंटीजर वन बाई टू डिग्री अक्षांश या फिर 180 डिग्री देशांतर। जो अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा है यह निम्न में से किसको बोला जाता है? सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे। तो चलिए जल्दी से बताइएगा और बिना किसी मिस्टेक के साथ अपना अपना आंसर बताइएगा। तो अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा जो है यह देखो 180 डिग्री देशांतर, यह जो है 180 डिग्री लॉन्गिट्यूड को बोलते हैं। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी 180 डिग्री देशांतर। चलिए अगला सवाल यहाँ पे आपको दिया हुआ है। ये सवाल देखो आपसे यहाँ पे किया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है, ये है देखो कि भारत में रेलवे तंत्र कब स्थापित किया गया था? Who was the railway, when was the railway system established in India? 1969, 1753, 1953 या फिर 1853। भारत में जो रेलवे तंत्र है इसको कब स्थापित किया गया था? सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे, किसी से भी जो है मिस्टेक नहीं आनी चाहिए, सभी की आंसर बिल्कुल सही होनी चाहिए। चलो जल्दी से करोगे और सभी लोग बताओगे क्या होगा यहाँ पे। तो भारत में जो रेलवे तंत्र है यह देखो स्थापित किया गया था कब? तो यह स्थापित किया गया था 1853 में। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी।
एक चीज सबको ध्यान में रखना, पूछा जाता है कि फादर ऑफ इंडियन रेलवे कौन है, ठीक है। क्वेश्चन आता है यहाँ पे आपका कि फादर ऑफ इंडियन रेलवे, भारतीय रेलवे के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? फादर ऑफ इंडियन रेलवे जो है यह देखो किसको बोलते हैं, तो ये सबको याद रखेंगे। ये जो है बोला जाता है देखो लॉर्ड डलहौजी को। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंडियन आर्मी ने की हुई है। फादर ऑफ इंडियन रेलवे, भारतीय रेलवे का पिता किसे बोलते हैं, तो यह लॉर्ड डलहौजी को बोला जाता है। चलो अगला सवाल है आपका यहाँ पे, यह जो है आपसे किया गया है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपका दिया हुआ है कि आरबीआई का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Where is the headquarter of RBI located? Delhi, Kolkata, Mumbai या फिर चेन्नई। निम्न में से किस स्थान पर जो है आरबीआई का मुख्यालय है? सभी को करना है और बिल्कुल सही बताना है, तो चलिए जल्दी से करेंगे और सभी लोग बताएंगे। तो आरबीआई का जो मुख्यालय है यह देखो स्थित है मुंबई में। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी मुंबई। चलो अगला सवाल है आपका यहाँ पे, यह देखो दिया हुआ है, अगला सवाल आपसे किया हुआ है, ये क्वेश्चन है देखो कि भारत का राष्ट्रीय आय का प्रमुख स्रोत है। What is the main source of national income of India? कृषि क्षेत्र, सेवा क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र या फिर व्यापार क्षेत्र। भारत की जो राष्ट्रीय आय है इसका प्रमुख स्रोत स्रोत क्या है? चलिए सबको ही करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे, तो चलिए जल्दी से बताइएगा भारत की राष्ट्रीय आय का प्रमुख स्रोत क्या है? तो भारत की जो राष्ट्रीय आय है इसका जो प्रमुख स्रोत है वो क्या है? तो वो है देखो सेवा क्षेत्र। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी सेवा क्षेत्र, सर्विस एरिया हो गया सभी का। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखेंगे टैक्स के रूप में जो सबसे ज्यादा भारत की राष्ट्रीय आय का स्रोत है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया हुआ है, ये सवाल है देखो, ये सवाल आपसे किया हुआ है कि वर्तमान में भारतीय नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार प्राप्त हैं? How many fundamental rights do Indian citizens currently have? छह, सात, आठ या फिर नौ। वर्तमान में भारतीय नागरिकों को जो है कुल कितने मौलिक अधिकार प्राप्त हैं? सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे, मिस्टेक कोई भी नहीं करेगा। तो वर्तमान में भारतीय नागरिकों को जो मौलिक अधिकार हैं यह देखो कुल छह मौलिक अधिकार प्राप्त हैं। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे, जो कि यहाँ पे आपको दिया हुआ है, ये सवाल है देखो यहाँ पे ये आपसे किया हुआ है कि निम्न में से कौन सी नदी विंध्य सतपुड़ा पर्वत श्रेणियों के बीच बहती है? राइट आंसर तो ऑप्शन डी नर्मदा। चलो जीके के जो है पंद्रह क्वेश्चन आपके हो चुके हैं। अब जो हम लोग आगे बढ़ेंगे जीएस के क्वेश्चंस की ओर। सोलह नंबर सवाल आपका यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। यह देखो आपको दिया गया है कि मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? Which gland of human body is called master gland? अग्नाशय या फिर ऑटू या फिर पीयूष, इसी को पिट्यूटरी ग्लैंड भी लिखते हैं, या फिर पलिहा। चलिए सबको बताएंगे क्या होगा, मानव शरीर की वह कौन सी ग्रंथि है जिसको कि मास्टर ग्रंथि के नाम से भी जाना जाता है? तो मानव शरीर की वह ग्रंथि कौन सी है बताएंगे सभी लोग करेंगे।
मानव शरीर की वह ग्रंथि जिसको मास्टर ग्रंथि भी बोलते हैं वो है देखो पीयूष ग्रंथि, जिसको कि पिट्यूटरी ग्लैंड भी बोलते हैं। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी हो गया सभी का। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका, देखो यहाँ पे ये आपको दिया हुआ है क्वेश्चन है आपका। क्वेश्चन क्या है कि इंसुलिन है एक प्रकार का होगा, इंसुलिन जो है क्या है? तो जो इंसुलिन है क्या होगा? देखो जिन्होंने भी अभी तक भी क्लास को लाइक नहीं किया सभी जरूर लाइक बटन प्रेस करिए, उसके साथ साथ सभी जल्दी से शेयर करेंगे अपने और भी फ्रेंड्स के साथ। और जिन्होंने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी जो है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जल्दी से सेट कर देंगे। तो इंसुलिन जो है यह देखो एक प्रकार का हार्मोन है। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी हार्मोन हो गया सभी का। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया हुआ है, ये सवाल आपसे किया हुआ है, देखो ये क्वेश्चन है आपका यहाँ पे कि नेत्रदान में आंख का कौन सा भाग प्रयुक्त किया जाता है? Which part of the eye is used in eye donation? Retina, cornea, नेत्र लेंस या फिर संपूर्ण आंख। नेत्रदान में जो आंख है, आंख का कौन सा भाग प्रयोग होता है? सभी लोग को करना और बिल्कुल सही बताना है और जल्दी से बताएंगे। नेत्रदान में जो है आंख का कौन सा भाग प्रयोग में लाया जाता है? तो जो नेत्रदान है इसमें देखो आंख का कौन सा भाग प्रयोग करते हैं, तो यह भाग है आपका कॉर्निया। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी कॉर्निया। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे देखो यह आपको दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि सामान्य मानव शरीर का तापमान होता है, what is the normal human body temperature? 98.4 degree Fahrenheit, 98 degree Fahrenheit या फिर 98.8 डिग्री फारेनहाइट या फिर डी में है नन ऑफ these. सामान्य मानव शरीर जो है इसका तापक्रम कितना होता है? सभी लोग को करना है और बिल्कुल सही बताना है, कोई भी जो है यहाँ पे मिस्टेक नहीं करेगा, बिल्कुल सही जो है अपना अपना आंसर रखिएगा। सामान्य मानव शरीर का तापक्रम कितना होता है? तो जो सामान्य मानव शरीर है इसका जो तापक्रम है यह कितना है? तो यह देखो होता है 98.8 डिग्री फारेनहाइट। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी। इसी को याद रखना कि इसी की जगह पे 98.6 डिग्री फारेनहाइट भी आपको आंसर में मिल सकता है, दोनों में से कोई एक ही मिलेगा और सही होगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला सवाल ये है आपका यहाँ पे देखो अगला सवाल आपको दिया हुआ है, क्वेश्चन है कि विटामिन शब्द किसने प्रतिपादित किया? Who coined the term vitamin? Mendel, Pasteur, Funk या फिर लेनेक। निम्न में से किसके द्वारा जो है विटामिन शब्द का प्रयोग किया गया? विटामिन शब्द को किसने दिया था? 20 नंबर सवाल है आपका, सभी का आंसर आना चाहिए और बिल्कुल सही आना चाहिए। चलिए जल्दी से बताएंगे क्या होगा यहाँ पे। तो विटामिन शब्द जो है यह देखो दिया गया फंक के द्वारा। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन सी फंक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला सवाल यहाँ पे आपको मिला हुआ है, ये सवाल है देखो क्वेश्चन किया गया है कि प्लेग किससे होता है। जल्दी से अपना अपना आंसर रखिएगा क्या होगा। तो प्लेग जो है यह देखो फैलता है किसकी वजह से? तो यह फैलता है आपका जीवाणुओं की वजह से। जिनका भी आंसर है ऑप्शन ए को, जीवाणु को, उन सबने यहाँ पे बिल्कुल सही किया है। चलो अगला सवाल दिया हुआ है देखो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिला हुआ है, ये है कि निम्न में से कौन सा एक कीटनाशक है?
Which of the following is an insect is an insecticide. क्या होगा यहाँ पे? डीडीटी, टीएनटी, एचसीएल या फिर वीसीआर। निम्न में से कौन सा है जो कि एक प्रकार का इंसेक्टिसाइड है? बताएंगे सभी लोग कौन सा जो एक प्रकार का कीटनाशक है। तो निम्न में से जो कीटनाशक के रूप में जाना जाता है वो कौन है? तो वो है देखो डीडीटी। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए डीडीटी। चलो अगला सवाल यहाँ पे आपका है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, ये सवाल आपसे किया गया है। क्या क्वेश्चन है कि शराब का निर्माण किस प्रक्रिया के, किस क्रिया के परिणाम स्वरूप होता है? जो शराब है इसका देखो निर्माण होता है फर्मेंटेशन के कारण, इसका निर्माण होता है किण्वन की क्रिया के कारण। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे जो कि यहाँ पे आपको दिया हुआ है। ये सवाल है देखो कि निम्न में से कौन सी उत्कृष्ट गैस नहीं है? Which of the following is not a noble gas? Hydrogen, helium, neon या फिर आर्गन। निम्न में से वह कौन सी गैस है जो कि एक उत्कृष्ट गैस नहीं है? सभी को करना है और बिल्कुल सही बताना है, तो जल्दी से करिएगा और बताइएगा क्या होगा। निम्न में से कौन सी ऐसी है जो कि एक उत्कृष्ट गैस नहीं है? तो वो है देखो आपका हाइड्रोजन। जो हाइड्रोजन है यह एक नोबेल गैस की श्रेणी में नहीं आता है। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे जो कि है आपका देखो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे किया हुआ है। ये सवाल है प्रीवियस ईयर पेपर का क्वेश्चन है, आया हुआ है। जल का शुद्धतम रूप है, what is the purest form of water? नल का जल, वर्षा का जल, भौम का जल या फिर आसुत जल। निम्न में से वह कौन सा है जो कि जल का एक शुद्धतम रूप है? निम्न में से जल का एक शुद्धतम रूप क्या होता है? सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे, तो चलिए जल्दी से बताइएगा जल का शुद्धतम रूप क्या है। तो प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ वाटर जो है वह देखो रेन वाटर है। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन बी वर्षा का जल। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे जो कि है आपका यहाँ पे देखो ये क्वेश्चन आपको दिया हुआ है। क्या क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, यह देखो मिला हुआ है कि शैंपेन और सोडा के बुलबुले होते हैं, पेपर में आ रखा है। सभी लोग करेंगे और जल्दी से बताएंगे क्या होगा यहाँ पे। तो शैंपेन और सोडा में जो बुलबुले हैं यह देखो किसके कारण बनते हैं, तो यह बनते हैं CO2, यह बनते हैं कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे जो कि है आपका यहाँ पे यह देखो दिया गया है कि कार्बन का शुद्ध रूप क्या है, what is the pure form of carbon? Heera, graphite, charcoal या फिर फुलेरिन। निम्न में से कार्बन का शुद्ध रूप क्या होता है? सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे, तो चलिए जल्दी से बताइएगा निम्न में से जो है कार्बन का शुद्ध रूप क्या होता है। तो कार्बन का जो शुद्ध रूप है ना ये है देखो हीरा। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए हीरा, डायमंड। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे जो कि यहाँ पे आपको दिया हुआ है। ये क्वेश्चन है देखो क्या सवाल है आपका यहाँ पे, यह आपसे किया गया है कि जल का घनत्व किस तापमान पर सर्वाधिक होता है। तो जल का जो घनत्व है यह देखो अधिकतम होता है ये देखो अधिकतम होता है कितने पर, तो यह अधिकतम होता है चार डिग्री सेल्सियस पर। जिनका भी आंसर है ऑप्शन डी, उन सभी ने यहाँ पे बिल्कुल सही किया है। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे जो कि आपका देखो यहाँ पे यह आपका सवाल है उनतीस नंबर सवाल है कि दूध के घनत्व को किसके द्वारा मापा जाता है? By whom is the density of milk measured? Lactometer, hydrometer, barometer या फिर नेक्स्ट में है आपका हाइग्रोमीटर। निम्न में से किसके द्वारा जो है दूध के घनत्व को मापा जाता है। सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे। तो चलिए जल्दी से करिएगा और बताइएगा क्या होगा। जो दूध का घनत्व है इसको किसके द्वारा मापते हैं? तो दूध का जो घनत्व है इसको देखो मापा जाता है लैक्टोमीटर के द्वारा। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए लैक्टोमीटर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दिया हुआ है, देखो तीस नंबर सवाल है और साइंस सेक्शन का आखिरी क्वेश्चन है, इसके बाद आपका मैथ शुरू हो जाएगा। इंद्रधनुष कितने रंग दिखाता है? How many colours does a rainbow show? सात, दस, बारह या फिर पांच। एक इंद्रधनुष जो है यह कितने रंग दिखाता है? सभी को करना और बिल्कुल सही बताना है। तो चलिए जल्दी से बताइएगा क्या होगा। जिन्होंने अभी तक भी क्लास को शेयर नहीं किया है सभी जरूर शेयर करेंगे अपने और फ्रेंड्स के साथ। उसके साथ साथ सभी लाइक बटन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। और जिन्होंने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी जो है चैनल को सब्सक्राइब करके जल्दी से बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देंगे। तो इंद्रधनुष जो है यह देखो कुल सात रंग दिखाता है। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए सेवन। चलो अब जो है यहां से आपका मैथ शुरू हो जाएगा। इकतीस नंबर सवाल है आपका। यह देखो यहाँ पे दिया हुआ है, क्या क्वेश्चन है यहाँ पे देखो आपका कि एक ढाई सौ मीटर लंबी रेलगाड़ी एक सिग्नल के खंभे को पंद्रह सेकंड में पार करती है, रेलगाड़ी की चाल कितनी है? रेलगाड़ी की चाल जो आपको किलोमीटर प्रति घंटे में बताना है, ठीक है। तो हम लोग को क्या निकालना, हम लोग को यहाँ पे चाल निकालनी है, ठीक है। चाल बराबर फॉर्मूला क्या होता है? तो चाल बराबर फॉर्मूला होता है दूरी बटा समय, ठीक है। ढाई सौ मीटर दूरी है, समय ले रहा है पंद्रह सेकंड का, मतलब कि ये हो गया देखो दूरी बटा में समय, ठीक है। लेकिन एक चीज यहाँ पे याद रखेंगे हम लोग अभी जो है ये मीटर प्रति सेकंड में, ठीक है, और हमें आंसर करना है किलोमीटर प्रति घंटे में, तो इसको जो है किलोमीटर प्रति घंटे में बदलेंगे। किलोमीटर प्रति घंटे में बदलने के लिए जो है देखो हमें अठारह बटा पांच से गुना करना पड़ता है। अब जो है ये आपका बन जाएगा किलोमीटर प्रति घंटा। यहां तक सबका हो गया ना। इसको कट करते हैं, ठीक है। पांच से जो है यह देखो कट जाएगा पचास बार में, फिर इसको कट करो पांच से तीन बार में, और ये कट गए दस बार में, तीन से जो है ये आपका कट होगा सिक्स टर्म में। तो राइट आंसर कितना आ गया? तो ये आ गया देखो ten into six kilometre per hour, मतलब कि राइट आंसर क्या है? तो यह देखो आपका सिक्सटी किलोमीटर पर आवर। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन बी। जिन्होंने भी आंसर किया है बी को, आप सभी ने बिल्कुल सही बताया हुआ है। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे, ये देखो आपको दिया गया है कि एक नाव धारा की दिशा में आठ किलोमीटर दूरी एक घंटे में तय करती है तथा धारा के विपरीत दो किलोमीटर दूरी एक घंटे में तय करती है, धारा का वेग कितना है, ठीक है। ये जो आपसे यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है। तो पहले क्या करेंगे, पहले जो है ना हम लोग धारा की दिशा में चाल निकालेंगे, ठीक है। धारा की दिशा में चाल, ठीक है। तो जो धारा की दिशा में चाल होती है उसको एक्स लिखते हैं, ठीक है। एक्स इक्वल टू कितना हो गया, देखो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। दूरी है आठ किलोमीटर, समय ले रहा है एक घंटा, तो ये हो गया देखो आपका आठ बटा एक, मतलब कि ये कितना हो गया, तो ये हो गया आपका आठ किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। अब क्या होगा, तो आपका धारा की विपरीत दिशा में चाल, ठीक है। अब जो है क्या निकालेंगे, तो अब जो है धारा की विपरीत दिशा में चाल निकालेंगे, इसको देखो डिकोड करते हैं वाई से, ठीक है। क्या हो गया चाल बराबर, तो ये होता है दूरी बटा में समय, तो दूरी है दो किलोमीटर का, बटा में समय हो गया एक, मतलब कि चाल इसका कितना हो गया, तो इसका भी जो चाल है वो हो गया दो किलोमीटर प्रति घंटे। आपसे क्या पूछा, आपसे पूछा है धारा का वेग, स्पीड ऑफ the यहाँ पे देखो ये थोड़ी सी इंग्लिश वाली मिस्टेक हुई, ठीक है, इंग्लिश पे ध्यान नहीं देंगे आप सब। चलिए बताइएगा क्या होगा, धारा का वेग, ठीक है, धारा का वेग कितना है, स्पीड ऑफ द स्ट्रीम. तो धारा का जो वेग है इसको देखो कैसे निकालते हो, इसको निकालते हैं one by two into x minus y करके, ठीक है। तो ये क्या हो गया, तो ये हो गया देखो वन बाई टू इंटू में एट माइनस टू, ये कितना आ गया, तो ये आ गया देखो वन बाई टू इंटू में सिक्स, टू से कट करोगे तो थ्री बार में कट हो जाएगा, मतलब राइट आंसर क्या है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है देखो थ्री किलोमीटर पर आवर। क्या हो गया राइट आंसर, तो ऑप्शन बी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। ये जो है आपसे यहाँ पे किया गया है, देखो ये सवाल है आपका कि साधारण ब्याज की किस वार्षिक प्रतिशत दर से कोई धनराशि 12 वर्ष में स्वयं की दुगना हो जाएगी, ठीक है। जो ऑप्शन है ये इस प्रकार से लिखे गए हैं, देखो आठ पूर्णांक एक बटा तीन, eight integer one by three है। नेक्स्ट में दिया हुआ है देखो seven integer six by five, उसी प्रकार से अगला भी है, ये लिखा हुआ है देखो eight integer six by nine, और ये लिखा हुआ आपका five integer five by seven, ठीक है, पूर्णांक में दिए हुए हैं। कैसे होगा देखो, यहाँ पर जो आपको क्या दिया हुआ है, समय दिया हुआ है, समय कितना है, तो समय देखो आपका टी इक्वल टू ट्वेल्व, हम लोग एस आई मान लेंगे एक्स, ठीक है, और जो पी है जो प्रिंसिपल अमाउंट होता है उसको भी मान लेंगे एक्स। आपको क्या बोला है, आपको बोला है किस वार्षिक प्रतिशत दर से आपको निकालना है R, R equal to formula होता है देखो यहाँ पे हंड्रेड इंटू में एस आई और बाई में होता है देखो आपका यहाँ पे पी इंटू टी, ठीक है। अब क्या हो गया, तो आर इक्वल टू हो गया आपका हंड्रेड इंटू में एस आई है एक्स, पी भी है एक्स और टी कितना है, तो टी है देखो आपका बारह, एक्स एक्स कट गया, कट करोगे इसको देखो तो ये कितनी बार में, तो मानो दो से छह टर्म में, फिर उसके बाद इसको कट करोगे तो ये देखो हो गया दो से पचास टर्म में, फिर मानो इसको कट करना है तो ये हो गया दो से तीन टर्म में, और ये हो गया आपका देखो यहाँ पे दो से पच्चीस टर्म में, ठीक है। तो आपका देखो आ रहा है आर इक्वल टू पच्चीस बटा तीन, इसको जब कट करिएगा ना तो ये आएगा आपका आठ पूर्णांक एक बटा तीन, ये जो है राइट आंसर होगा आठ पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत। क्या हो गया राइट आंसर, तो ये हो गया आपका ऑप्शन ए। क्या हो जाएगा आंसर, तो ऑप्शन ए हो गया सभी का। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला सवाल ये जो है आपको यहाँ पे दिया हुआ है, देखो ये सवाल मिला हुआ है आपका यहाँ पे, ये क्वेश्चन जो है आपसे किया हुआ है देखो कि एक पहिया का व्यास 1.2 1.26 मीटर है, ये एक चक्कर लगाने में यह कितनी दूरी तय करेगा, ठीक है। ये जो है आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, एक चक्कर लगा रहा है मतलब कि वो जो है पूरा का पूरा एक परिधि घूम जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका क्या हो गया, ये परिधि हो गया, ठीक है। जो आपका पहिया है वो कैसा होता है, तो वो वृत्ताकार होता है, मतलब कि वृत्त का परिधि, ठीक है, वृत्त का परिधि ये कितना होता है, तो ये होता है देखो टू पाई आर, ठीक है। यहाँ पे अब देखो पाई को एक तरफ ला लो और इसको इतना लिख सकते हैं कि नहीं, पाई इंटू टू आर इतना तो लिख ही सकते हैं, यदि इस प्रकार से फॉर्मूला है तो पाई इंटू टू आर इतना भी लिख सकते हैं इसको। अब देखो यहाँ पे आपको व्यास दिया हुआ है, पहले पाई का वैल्यू लिख लो, पाई का वैल्यू हो गया देखो बाईस बटा सात, अब आपको यहाँ पे टू आर दिया हुआ है, ये देखो जो व्यास होता है वह त्रिज्या का दुगना होता है, मतलब कि टू आर इक्वल टू यहाँ पे आपको मिला हुआ है वन पॉइंट ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। तो ये क्या हो गया, तो ये हो गया आपका यहाँ पे इंटू में वन पॉइंट ट्वेंटी सिक्स, यहां तक आगे होंगे सभी। अब जब इनको मल्टीप्लाई करोगे ना तो क्या होगा राइट आंसर, तो इनको जब मल्टीप्लाई करोगे तो ये देखो यहाँ पे आपका आ जाएगा टोटल मल्टीप्लाई करने पे 3.96, ठीक है। ये हो गया यहाँ पे आपका कितना आया, तो आपका यहाँ पे आ गया देखो 3.96। अब क्या बोला कि 500 चक्कर लगाने में यह कितनी दूरी तय करेगा, तो कुछ नहीं, यहाँ पे आपको निकालना है देखो 500 चक्कर का, तो इसको कर दो मल्टीप्लाई 3.96 इंटू में कर दो 500 से, ये डेसिमल हटाएगा तो नीचे आ गया आपका 100, ये दो जीरो से ये दो जीरो कट गए, मतलब कि आपका हो गया देखो तीन सौ छियानवे गुना में पांच। जब तीन सौ छियानवे गुना पांच करोगे तो कितना आएगा, तो ये आ गया देखो आपका 1980। क्या हो जाएगा राइट आंसर, तो ये है 1980 मीटर। क्या हो गया आंसर, तो ऑप्शन बी 1980 मीटर हो गया सभी का। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे, जो कि यहाँ पे आपको दिया हुआ है। ये सवाल है देखो आपका, देखो कि एक व्यक्ति ए से बी तक 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से जाता है तथा बी से ए तक 40 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से लौटता है। संपूर्ण यात्रा के लिए औसत गति कितनी है, ठीक है, आपको एवरेज स्पीड बताना है। तो औसत गति, ये देखो ये जो है आपको एक्स बोलते हैं इसको, और इसको जो है वाई बोलते हैं, ठीक है। जो जिधर जाने का हो गया वो एक्स, वो लौटने वाले को वाई बोलते हैं। एक्स इक्वल टू कितना है, तो ये हो गया देखो आपका 60 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। वाई इक्वल टू कितना है, तो वाई इक्वल टू हो गया देखो आपका 40 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। फॉर्मूला क्या होता है औसत गति का, तो औसत गति का देखो फॉर्मूला होता है two into X Y, by में होता है आपका देखो एक्स प्लस वाई, ठीक है। टू इंटू में एक्स कितना है, तो यह है देखो साठ, इंटू में वाई कितना है, तो यह है आपका चालीस। बाई में क्या आ गया एक्स प्लस वाई, मतलब कि साठ और चालीस कितना हो गया, तो ये हो गया आपका सौ। ये देखो दो जीरो से जो है दो जीरो कट जाएंगे तो दो छह बारह, और फिर बारह चौक कितना हो गया, तो ये हो गया अड़तालीस, मतलब कि राइट आंसर क्या होगा, तो ये हो गया देखो अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटे। क्या हो गया राइट आंसर, तो ये है आपका ऑप्शन बी हो गया सभी का यहाँ पे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला सवाल यह जो है आपका यहाँ पे दिया हुआ है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे। अगला सवाल है आपको देखो यह मिला हुआ है कि एक बेलन के आधार का व्यास बयालीस सेंटीमीटर है तथा इसके वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल तेरह सौ बीस सेंटीमीटर स्क्वायर है। एक इस बेलन की ऊंचाई कितनी है, ये जो आपको यहाँ पे एच बताना है, ठीक है। आपको देखो व्यास दिया हुआ है, व्यास इक्वल टू हो गया डी, डी इक्वल टू हो गया फोर्टी टू, are निकाल लो तो आर हो गया आपका फोर्टी टू बाई में टू कट करोगे तो आ जाएगा आपका ट्वेंटी वन सेंटीमीटर, ठीक है। आपने आर निकाल लिया। अब क्या बोला है, तो आपको देखो यहाँ पे बोला हुआ है वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना है, तो यह है देखो आपका तेरह सौ बीस। वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है देखो two pi R H, two pi R H equal to हो गया आपका तेरह सौ बीस। अब क्या हो गया, तो ये हो गया देखो two pi R H equal to two into twenty two by seven into में आर कितना है, तो आर है आपका ट्वेंटी वन और इंटू में एच आपको पता नहीं तो हो गया एच और इक्वल टू में यहाँ पे आपका रहेगा तेरह सौ बीस। यहां तक सबको आगे होंगे। सात से देखो ये जो आपका तीन बार में कट जाएगा, ठीक है। कितना आ गया, तो ये आ गया देखो आपका बाईस दूनी चौवालीस, चौवालीस गुना तीन करिएगा तो हो गया आपका एक सौ बत्तीस। तो ये हो गया देखो आपका एक सौ बत्तीस गुना एच और बराबर में हो गया यहाँ पे तेरह सौ बीस, ठीक है। अब एच इक्वल टू करोगे तो क्या हो गया, तो ये हो गया आपका देखो तेरह सौ बीस बटा में एक सौ बत्तीस, कट करोगे तो आ गया टेन, मतलब कि एच इक्वल टू क्या है, तो एच इक्वल टू है आपका टेन सेंटीमीटर। क्या हो गया राइट आंसर, तो इसका जो राइट आंसर है वो हो गया ऑप्शन सी। आ गया सभी का। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो यह जो है आपको दिया हुआ है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, यह आपको मिला हुआ है कि दो नल एक टंकी को क्रमशः दो घंटे तथा तीन घंटे में भर देते हैं। यदि दोनों नल एक साथ खोल दिए जाएं, खोल दिए जाएं तो टंकी भरने में कितना समय लगेगा, ये जो है आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है। सबसे पहले देखो ये ए हो गया, ठीक है, मैंने आपको हमेशा बोला ये ए हो जाता है, ये बी हो जाता है। ए कितना है, तो ए हो गया टू our बी कितना है तो बी हो गया देखो थ्री आवर, ठीक है। जब भी दोनों को साथ में मिलकर बोले तो फॉर्मूला क्या होता है, तो फॉर्मूला आप सबको पता है, वो हम लोग सिंपल सा फॉर्मूला लगा देते हैं ए इंटू बी बाई में ए प्लस बी। तो ये कितना हो गया, तो ये हो गया दो गुना तीन बटा में हो गया देखो दो प्लस तीन, ठीक है। ये कितना आ गया, तो ये आ गया आपका छह बटा पांच। कितना आ रहा है आपका, तो आपका यहाँ पे आ रहा है छह बटा पांच घंटा, ठीक है। इसको मिनट में बदल लो पहले, तो ये हो गया देखो छह बटा पांच गुना मिनट में बदलोगे तो मिनट में बदलने के लिए क्या करना होगा, तो साठ से जो है गुना करना पड़ेगा, ठीक है। पांच से जो साठ है देखो बारह बार में कट हो जाएगा, तो कितना आ रहा है, तो हो गया बारह छक बहत्तर, मतलब कि आपका आ रहा है देखो बहत्तर मिनट। अब जो बहत्तर मिनट है इसको देखो यहाँ पे हम एक घंटा लिख सकते हैं, ठीक है। अब आपका साठ मिनट इसमें से खत्म हो गया और बचा बारह मिनट, मतलब कि राइट आंसर क्या आएगा, तो ये आएगा एक घंटा बारह मिनट। क्या हो जाएगा राइट आंसर, तो ये है आपका ऑप्शन सी। जिनका भी आंसर सी आया आप सबने बिल्कुल सही किया हुआ है। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यहाँ पे देखो यह दिया गया है कि दो संख्याएं दो अनुपात तीन के अनुपात में है, इनका गुणनफल छियानवे है, इनका योगफल कितना होगा, ठीक है। हम लोगों ने क्या करना है, तो माना वो संख्याएं कितनी कितनी है, तो माना जो संख्या है वो मानो हो गई एक टू एक्स और एक हो गई थ्री एक्स, ठीक है। इनका गुणनफल मतलब कि हो गया आपका two x into three x equal to में आ गया छियानवे। ये हो गया देखो six x square equal to हो गया आपका नाइनटी सिक्स, एक्स स्क्वायर करोगे तो ये हो गया नाइनटी सिक्स बाई में सिक्स, ठीक है। इसको जब कट करोगे ना तो कितनी बार में कट होगा, तो यह हो गया देखो एक और नेक्स्ट में आपका बचा तीन और छह, तो ये कितना बार में जाएगा, तो जल्दी से करेंगे और सभी लोग करेंगे। यहाँ पे क्या होगा राइट आंसर, बिल्कुल सही जो है सभी को करना है। तो ये देखो हो गया सोलह बार में, ठीक है, सोलह से छियानवे हो गया। अब एक्स इक्वल टू करोगे तो ये आ गया आपका अंडर रूट में सिक्सटीन, मतलब कि ये हो गया आपका चार, एक्स का वैल्यू आपका चार आ रहा है। अब क्या बोला, इनका योगफल कितना है, ठीक है, इनका आपको योग निकालना है, तो ये योग इक्वल टू होता है देखो टू एक्स प्लस में थ्री एक्स, ठीक है, यही हुआ ना। ये कितना हो गया, तो ये हो गया आपका फाइव एक्स, ये कितना हो गया तो फाइव इंटू में एक्स का वैल्यू हो गया फोर, तो ये आ गया बीस। क्या हो गया राइट आंसर, तो ये है आपका ऑप्शन बी ट्वेंटी हो गया सभी का यहाँ पे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला सवाल जो कि यहाँ पे आपका दिया हुआ है, देखो ये सवाल किया गया है आपसे कि एक कमरे की चार दीवारों का क्षेत्रफल 220 वर्ग मीटर है, इसकी चौड़ाई तथा ऊंचाई क्रमशः 8 मीटर तथा 5 मीटर है, कमरे की लंबाई कितनी होगी, ठीक है। आपसे एल पूछा हुआ है, एल कितना आएगा, उसके साथ साथ यहाँ पे देखो आपको बी मिला हुआ है, चौड़ाई ब्रेथ जो कि कितना है तो वो 8 है, एच मिला हुआ है हाइट जो कि कितना है तो वह 5 है, ठीक है। आपको क्या बोला, चार दीवारों का क्षेत्रफल, ठीक है, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूं चार दीवारों का क्षेत्रफल इक्वल टू कितना दिया है, तो वह देखो दिया हुआ है 220, ठीक है। चार दीवारों का जब भी क्षेत्रफल बोले तो एक फॉर्मूला होता है, वो क्या है, तो वो होता है देखो टू इंटू में एल प्लस बी और इंटू में आपका होता है एच इक्वल टू कितना हो गया, तो ये हो गया आपका 220। यहां तक लगभग सबको ये आगे होंगे। अब क्या होगा, तो ये देखो होता है टू इंटू में एल, एल कितना है तो एल देखो आपको पता नहीं है, ठीक है, प्लस में बी कितना है तो बी देखो आपको दिया गया ये है आठ, इंटू में एच कितना हो गया तो ये हो गया पांच, बराबर में हो गया देखो आपका 220, ठीक है, यहाँ तक। अब देखो इनको आपस में मल्टीप्लाई कर दो जो कि ब्रैकेट के बाहर है, तो ये कितना आ गया, तो ये हो गया देखो यहाँ पे एल प्लस एट इंटू में हो गया यहाँ पे आपका टेन, बराबर में हो गया आपका 220। ये देखो जीरो से जीरो कट गया, तो अब क्या आ गया, तो अब आ गया देखो एल इक्वल टू बाईस माइनस में आठ, जब बाईस माइनस आठ करोगे तो कितना होता है, तो ये होता है चौदह, मतलब कि राइट आंसर कितना हो गया, तो ये हो गया चौदह मीटर। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो यह है आपका चौदह मीटर। कहां पे राइट आंसर हुआ? तो ये हो गया आपका ऑप्शन डी। आ गया सभी का। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ेंगे अगले सवाल पे, जो कि है आपका यहाँ पे देखो, यह आपको दिया गया है कि छह तथा चौवन के बीच मध्यानुपाती क्या होगा, ठीक है। मध्यानुपाती देखो ये जो है इसको ए बोलते हैं और ये जो इसको बी बोलते हैं, ठीक है। मध्यानुपाती निकालने का सिंपल सा फॉर्मूला होता है, वो होता है देखो अंडर रूट में ए इंटू बी। तो अंडर रूट में ये हो गया छह, बी कितना है तो बी है चौवन, चौवन को सिंपली क्या करिए तोड़िए, ठीक है। तो अंडर रूट में आ गया ये छह, चौवन को जब आप तोड़ोगे तो कितनी बार में जाएगा, तो ये देखो हो गया छह, छह तिया अठारह, अठारह तिया चौवन, इतने बार में जो है कट हो जाएंगे, ठीक है। अब देखो दो छह के लिए एक छह बाहर आ जाएगा, दो तीन के लिए एक तीन बाहर आ जाएगा, मतलब राइट आंसर कितना हो गया, तो ये हो गया अठारह। इनका मध्यानुपाती कितना होगा, तो वो होगा ऑप्शन डी। आ गया सभी का यहाँ पे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला सवाल ये आपको यहाँ पे दिया हुआ है। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे कि बीस प्रतिशत तथा पंद्रह प्रतिशत क्रमिक बट्टों के समान समतुल्य बट्टा क्या होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको बताना है कि समतुल्य बट्टा क्या होगा। चलिए सबको बताएंगे यहाँ पे क्या होगी, ठीक है। का समतुल्य बट्टा जो है कितना होगा। समतुल्य बट्टा निकालने का पता आप सबको है कैसे निकालते हैं यहाँ पे, तो वह देखो क्या होता है। तो सिंपल सा हम लोग को क्या निकालना है, समतुल्य बट्टा बताना है। तो पहले यहाँ पे मानो हो गया हमारा विक्रय मूल्य हम लोग निकालेंगे, तो हमारा जो अंकित मूल्य है वो मानो हमने मान लिया सौ, ठीक है। अब क्या बोला, सौ का बीस प्रतिशत छूट दिया, ठीक है, सौ का बीस प्रतिशत छूट दिया, तो ये कितना हो गया, तो ये हो गया देखो आपका अस्सी प्रतिशत, ठीक है। प्रतिशत हटाएंगे तो नीचे लग जाएगा देखो आपका बट्टा में सौ, फिर गुना में इसमें से वापस इसने जो है पंद्रह परसेंट का छूट दिया, तो अब ये कितना हो गया, तो अब ये हो गया पचासी, फिर बटा में लग गया आपका यहाँ पे सौ, यहां तक हो गया सभी का। सिंपल सा तरीका है, देखो ये जो दो जीरो है इन दो जीरो से इनको कट कर दो, ये एक जीरो से मानो ये कट गया, पांच से देखो सत्रह बार में कट होंगे, पांच से जो है ये आपका दो बार में कट हो जाएंगे, ठीक है। फिर दो से ये चार बार में, मतलब कि सत्रह चौका कितना आ गया, तो सत्रह चौका जो है आपका आ गया अड़सठ, ठीक है। आपने विक्रय मूल्य पता कर लिया अड़सठ। अब आपसे पूछा गया, आपसे पूछा है समतुल्य बट्टा, समतुल्य बट्टा इक्वल टू क्या, तो मानो जो आपने अंकित मूल्य माना था हंड्रेड, उसमें से सिक्सटी एट को घटा दो, कितना हो गया, तो ये हो गया देखो आपका यहाँ पे थर्टी टू परसेंट। क्या हो जाएगा राइट आंसर, तो ये हो गया आपका ऑप्शन ए। आ गया सभी का यहाँ पे। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे, जो कि यहाँ पे आपको दिया हुआ है। देखो ये सवाल है आपका, क्वेश्चन क्या है कि एक परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए पैंतीस प्रतिशत अंक लेने होते हैं, एक विद्यार्थी को चालीस अंक मिले तथा वह तीस अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया, परीक्षा के अधिकतम अंक कितने हैं। हम लोग क्या करेंगे ना, हम लोग जो है यहाँ पे लिख लेंगे, माना जो मैक्सिमम मार्क्स है, जो अधिकतम अंक है वह देखो हमने मान लिया एक्स, ठीक है। यहाँ पे अब आपको क्या बोला, उत्तीर्ण होने के लिए जो है पैंतीस प्रतिशत अंक लाने होते हैं, मतलब कि ये क्या हो गया, तो ये हो गया देखो एक्स का पैंतीस प्रतिशत, जो टोटल अंक है, जो अधिकतम अंक है उसका इसको पैंतीस प्रतिशत लाना होता है। वह क्या हुआ, वह चालीस अंक लाया लेकिन तीस अंक से फेल हो गया, मतलब कि वो जो है पैंतीस प्रतिशत मार्क्स भी नहीं ला पाया। तो इसको पैंतीस प्रतिशत लाने में और कितना का जरूरत था, तो इसको देखो जरूरत था और तीस का, तो यहाँ पे प्लस में तीस कर देंगे, ठीक है। अब क्या हो गया, तो ये हो गया देखो एक्स गुना में पैंतीस बटा में सौ और इक्वल टू में है ये आपका सत्तर, ठीक है। अब क्या आ गया, तो एक्स इक्वल टू हो गया देखो सत्तर गुना में 100 और नीचे बटा में आ जाएगा 35। इसको उधर से इधर लाएंगे तो 35 से देखो ये दो बार में कट हो जाएगा, मतलब एक्स इक्वल टू कितना हो गया, तो ये हो गया 200। क्या है राइट आंसर, तो वो है आपका ऑप्शन ए। आ गया सभी का यहाँ पे। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे कि सुरेश प्रतिदिन 450 मिलीलीटर दूध पीता है, वह दो सप्ताह में कितने लीटर दूध की खपत करेगा। ठीक है, प्रतिदिन कितना पी रहा है, तो 450 मिलीलीटर पी रहा है। अब दो सप्ताह में कुल दिन निकालो, दो सप्ताह में कितने दिन होते हैं, तो दो सप्ताह इक्वल टू मानो हो गया 14 दिन। ठीक है, अब एक दिन में पी रहा है 450 मिलीलीटर, तो 14 दिन का कितना हो गया, तो ये हो गया देखो 14 गुना में 450। ठीक है, अभी आपका एमएल में है, आपको आंसर देना है देखो लीटर में, तो लीटर में बदलने के लिए क्या करेंगे, तो इसमें जो 1000 से भाग दे देंगे, क्योंकि एक, एक लीटर में जो 1000 मिलीलीटर होता है। अब 14 गुना जब 450 करोगे ना तो ये देखो आएगा आपका 6300। ठीक है, और नीचे क्या हो गया, तो बटा में हो गया आपका 1000। 6300 बटा 1000 करोगे तो कितना हो गया, तो तीन अंक के बाद मानो दशमलव बिठा दो, तो ये हो गया छह दशमलव में तीन अंक के बाद यहाँ पे डेसिमल लग जाएगा। ठीक है, तो ये पीछे दो जीरो का कोई वैल्यू नहीं रहता, मतलब इसका राइट आंसर क्या है, तो यह देखो 6.3 लीटर। क्या हो गया राइट आंसर, तो यह है आपका ऑप्शन डी। आ गया सभी का यहाँ पे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला सवाल ये आपको यहाँ पे दिया हुआ है, देखो अगला सवाल है आपका, ये जो है आपको यहाँ पे मिला हुआ है क्वेश्चन है देखो। चलो अगला सवाल है आपका कि एक नाविक एक नाव के 10 नाविकों में से 56 किलोग्राम भार वाले व्यक्ति के स्थान पर नया व्यक्ति आने से औसत भार में 800 ग्राम की वृद्धि हो जाती है, नए नाविक का भार कितना है। ये जो है आप सबको यहाँ पे आंसर करना है। ठीक है, तो पहले हम लोग क्या करेंगे ना, पहले जो हम लोग निकाल लेंगे कि भार में जो है कुल कितना वृद्धि हो रहा है। ठीक है, भार में वृद्धि पहले पता कर लेंगे। तो देखो क्या है, तो 800 ग्राम है, ग्राम को पहले क्या करना है, केजी में बदल लेना है। ठीक है, क्योंकि आंसर केजी में करना है। तो ये देखो 1000 हो गया बटा में, गुना में आपका क्या आ गया, तो गुना में देखो टोटल कितना लोग बढ़ रहा है, तो टोटल कितना नाविक है, तो टोटल नाविक है देखो 10। ठीक है, यहां तक हो गया सबका। ये देखो ये जीरो से ये जीरो, ये दो जीरो से जाएंगे, ये, ये दो जीरो कट जाएंगे, मतलब कि भार में वृद्धि कितनी हो रही है, तो ये हो रही है देखो 8 केजी की। ठीक है, अब आपसे यहाँ पे क्या बोला, आपसे यहाँ पे आपको बताना है नए नाविक का भार। ठीक है, नया नाविक का भार कितना है, तो पहले से देखो कितना था, तो पहले से था 56, यहां तक क्लियर है। पहले से वो लोग 56 केजी का था, 8 और बढ़ जा रहा है, मतलब कि ये कितना आ गया, तो ये है आपका देखो 64 केजी का। क्या हो जाएगा राइट आंसर, तो ये इसका राइट आंसर है देखो ऑप्शन डी 64 केजी हो गया सभी का यहाँ पे। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल जो है यह देखो आपको यहाँ पे दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये आपसे किया हुआ है, देखो ये सवाल है कि जिस प्रकार अध्ययन का संबंध ज्ञान से है उसी प्रकार कार्य का संबंध से है। As study is related to knowledge in the same way work is related to वेतन, प्रशिक्षण, रोजगार या फिर अनुभव। जिस प्रकार अध्ययन का संबंध जो है ज्ञान से है उसी प्रकार जो कार्य है इसका संबंध किससे है। चलिए सबको बताएंगे और करेंगे यहाँ पे क्या होगा। तो देखो जिस प्रकार अध्ययन करने पर हमें ज्ञान मिलता है, जिस प्रकार स्टडी करने पर हमें नॉलेज मिलता है, उसी प्रकार कार्य करने पर जो हमें देखो एक्सपीरियंस, उसी प्रकार कार्य करने पर जो है हमें अनुभव मिलता है। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, ये देखो दिया गया है, क्या सवाल है आपका यहाँ पे देखो, ये जो है आपसे किया गया है कि अगला पद ज्ञात करें, दुख संतावना, सौरो कंसोलेशन, सूखा अकाल, सुखी खुशी उत्तेजना, या फिर देखो ग्रह परिक्रमण, या फिर दर्द सामक। सामक का मतलब देखो दवा भी होता है, याद रखेंगे ये दवा भी है, ठीक है। चलो बताना है सामक का मतलब याद रखना दवा भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे सामक का मतलब दवा भी समझ सकते हो। अगला पद बताना है, अगला पद जो है क्या होगा, ये जो है आप सबको यहाँ पे आंसर करके बताना है। देखिए जिस प्रकार दुख में जो है संतावना दिया जाता है, ठीक है, जब दुख होता है तो दुख पर संतावना देते हैं, सौरों पर जब हम लोग कंसोलेशन करते हैं, उसी प्रकार जब दर्द होती है तो दर्द में दवा दी जाती है। तो क्या हो गया राइट आंसर? तो ये हो गया आपका ऑप्शन डी, दर्द का दवा, दर्द का सामक, ठीक है, सेडेटिव मिलता है। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। ये यहाँ पे अगला सवाल है आपका, देखो कि असमान पदों की पहचान करें, आइडेंटिफाइड the odd positions. यहाँ पे है देखो इन्वायरमेंट, वातावरण जिसको बोलते हैं एक तरीके से, ठीक है, यहाँ पे मानो लिख दे रहा हूं वातावरण। अगला सवाल है आपका देखो यहाँ पे मुखौटा, फिर है भीड़, फिर है छिपाना। निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा है जो कि आपका असमान है, जिसमें जो है आपको यहाँ पे जो है आपको यहाँ पे जो है बताना है असमान की पहचान जो है आपको यहाँ पे करना है, ठीक है। चलिए सबको बताएंगे क्या होगा यहाँ पे। एक चीज याद रखना, ये यहाँ पे आवरण लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे याद रखेंगे सबको, यहाँ पर जो आपका आवरण लिखा हुआ है, कवर लिखा हुआ है, ठीक है, ये गलत है, आवरण यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर जो आपका आवरण लिखा हुआ है, जैसे कोई छिपता है ना तो उसको आवरण बोलते हैं कि वो छिपा हुआ है, वह आवरण लिया हुआ है, वो खुद को कवर किया हुआ है। तो ऑप्शन नंबर ए में आपका कवर है, आवरण है, बी में मास्क है, सी में क्राउड है और डी में हाइड है, ठीक है। चलिए इसमें बताइएगा अलग कौन सा है। यहाँ पर जो आपको अलग, यहाँ पर जो आपको विषम बताना है, असमान बताना है। तो देखो यहाँ पर जो विषम है, यहाँ पर जो असमान है ना, वह कौन है, तो वह है आपका भीड़, वह कौन है, तो वह है आपका क्राउड। कैसे ये अलग है, क्योंकि देखो आवरण या फिर इसको बोलते हैं कवर या मास्क या फिर छिपाना, इन सब में कहीं ना कहीं जो है मतलब छिपने से छुपा हुआ है, बचने से छुपा हुआ है, लेकिन जो भीड़ है क्राउड, ये थोड़ी अलग है, ठीक है। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल है आपका यहाँ पे देखो, यह आपको दिया हुआ है उनचास नंबर सवाल है, ये आपसे किया गया है देखो कि भिन्न की पहचान करें, identify the difference, Nepal, Ireland, Indonesia या फिर अफगानिस्तान। निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा है जो कि भिन्न है, जो कि अलग है। चलिए सबको करना और बिल्कुल सही बताना है, जल्दी से बताएंगे। यदि आपने अभी तक भी क्लास को लाइक नहीं किया तो सभी जरूर लाइक बटन प्रेस करिएगा, उसके साथ साथ सभी शेयर जरूर करेंगे अपने और फ्रेंड्स के साथ। और जिन्होंने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी जो है चैनल को सब्सक्राइब करके जल्दी से जो है बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देंगे। भिन्न की पहचान करें, इनमें से कौन सा ऐसा है जो कि अलग है। तो देखो नेपाल, और इंडोनेशिया और अफगानिस्तान, ये तीनों के तीनों जो है ना, ये तीनों के तीनों देखो आते हैं एशिया महाद्वीप में, ठीक है, एशिया महाद्वीप में ये आते हैं। लेकिन जो आयरलैंड है यह अलग है, क्योंकि जो आयरलैंड है ये आता है यूरोप कॉन्टिनेंट में, ये जो है यूरोप में आता है, ठीक है, ये अलग हो गया। चलो अब जो है आपका आज का यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन है, ये आपको दिया हुआ है देखो कि जिस प्रकार फैसला का संबंध सुनाना से है उसी प्रकार नियम, नियम का संबंध से है। चलिए बताइएगा क्या होगा, कार्यान्वित करना, अनुपालन करना, मानना या फिर पेश करना, क्या होगा राइट आंसर? सभी को करना है और बिल्कुल सही बताना है। चलिए बताइएगा क्या होगा। जिस प्रकार जो फैसला का संबंध है यह देखो सुनाने से है, बताने से है, जिस प्रकार यहाँ पर जो आपका जजमेंट रिलेटेड है प्रोनाउंसमेंट से, उसी प्रकार जो रूल है यह किससे संबंधित है। तो देखिए जिस प्रकार फैसला को सुनाते हैं और किसी को बताते हैं, उसी प्रकार जो नियम है उसको जो इंप्लीमेंट किया जाता है, उसको जो है कार्यान्वित करते हैं, उसको जो है लागू करते हैं। क्या हो गया राइट आंसर? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो गया देखो ऑप्शन ए। चलो इसी के साथ जो है आपको आज के 50 क्वेश्चन करवा दिए गए हैं। सबको अपना इसको जरूर बताइएगा कि आपने 50 में से कितना क्वेश्चन सही किया।